सभी लड़कियां ऐसी नहीं है कि धोखेबाज हों, वो तो परिवार का संस्कार
सादे आदमी को दुनिया चलने नहीं देती है।
देती है।
अरे सीधे साधे हैं तो दुनिया तो छोड़िए, इनकी पत्नी भी इनका साथ छोड़ रही।
लेकिन हमको लोग जाने नहीं है, माने नहीं है घर पे, तो हमने कहा चलो हम ही जानते हैं, मानते हैं। और उसका सिला ये है जी सर, रुला दिया।
ऐसा बोले थे, रुला दिया।
देखिए बच्चा जी
योद्धा बोलता है, लेकिन पिता से बड़ा कोई नहीं होता है। माँ का भी खर्चा वही पिता चलाता है, बच्चे का भी जब माँ का खर्चा चलता है तो माँ उसी पिता के सहारे बच्चे का भी खर्चा चलाती है, घर का भी खर्चा चलाती है, या अपने सर पर लेकर पूरा घर ढोती है।
जी जी सर।
जब बाप का एक पति का साया पत्नी पर सही तरीके से रहता है।
एक मर्द जो है अपने बच्चों को नहीं पाल सकता है, लेकिन मैं जब से ये बच्चा पैदा हुआ है उसकी 1 महीने पहले से जॉब छोड़ा हुआ हूँ।
माँ बाप सब आते हैं
माँ बाप में माता भी कुमाता हो सकती है। आप ये भी समझ सकते हैं कि आदमी एक
और यहाँ पर साबित हो रहा है माता कुमाता हो रही है।
हो रही है।
यहाँ पर बच्चे को छोड़कर वैसे बोला जाता है दुनिया में सबसे बड़ी योद्धा माँ होती है, लेकिन यहाँ पर गलत साबित हो रहा
देखिए जैसे माँ होती है, लेकिन ये गलत है ना। अब
है। शादी होने के बाद इन्हें पता चला कि मेरी पत्नी दिव्यांग है, फिर भी पत्नी को छोड़े नहीं, उसे पढ़ाए लिखाए, बीएड करवाए, ले जाकर दिल्ली में नौकरी लगवाए और वहां से कंपनी द्वारा उसे विदेश भेज दिया गया। ये भी उस सहयोग किए, पासपोर्ट बनवाए, पत्नी जैसी बोलती गई वैसे करते गए। और उस पीरियड में बच्चा अभी छोटा था, यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल गेम में ये बिजी है, अभी इसे भी पता नहीं है कि मेरी माँ कहाँ है। जब माँ इसे पैदा की थी उसी समय उसके अंदर चॉइस आ गया कि मैं भी नौकरी करूँ, तो पति अपना नौकरी छोड़कर घर पर बैठ गए और अपने बीबी जो चाहती थी, जो पसंद था, उसे पूरा करने के लिए ये अपना सब गंवा चुके थे। और बच्चे को घर पर रहकर खिलाते थे, पिलाते थे, खिलाते थे और पत्नी वहां पर नौकरी करने लगी, अपना हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगी, विदेश चली गई। और उसके बाद जब 2-3 साल बाद विदेश से लौटी तो अपने बहन के घर चली गई और बच्चों के पास फोन नहीं की, बच्चे से भी मिलने नहीं आई। वहां से तलाक का नोटिस कोर्ट द्वारा अपने पति के पास भेज दी। जब पति को ये मालूम चला तो पैरे तले जमीन घिसक गया। अब यहाँ पर देख सकते हैं उदास बैठे हुए हैं, थाने का चक्कर लगा रहे हैं और कोर्ट में यहाँ पर तरह तरह की बातें लिखकर उसके द्वारा, क्या नाम है, अंजनी अंगीरा सिंह नाम है, और जिसके द्वारा तलाक भेजा गया है।
अंगीरा सिंह,
इसमें तरह तरह की बातें लिखकर भेजा गया है कि मुझे ससुराल वालों द्वारा प्रताड़ित किया जाता है और शादी से पहले उन लोगों को ये तरह तरह की बातें। आइए इनसे जानने की कोशिश करते हैं। क्या नाम है आपका?
लवकुश सिंह।
लवकुश जी, आपके साथ जो गुजरा हुआ है, जैसे आलोक मौर्य के साथ गुजरा है, सेम वैसा ही कहानी यहाँ पर भी है।
जी जी जी।
आलोक मौर्य ज्योति मौर्य को पढ़ा लिखा कर एसडीएम बनाया, साथ दिया, वो एसडीएम बन गई तो अपने पति को छोड़ दी। यहाँ पर भी वही हुआ है। यहाँ पर तो दिव्यांग है पत्नी, फिर भी पत्नी के लिए सब कुछ अपना त्याग कर दिए, नौकरी छोड़ दिए, घर पर रहकर औरत की तरह बच्चे को खिलाने लगे, फिर भी पति द्वारा यहाँ पर धोखा दे दिया गया।
2018 में मेरी शादी हुई 23 फरवरी को। उसके बाद वो आई हमारे घर तो कहने लगी कि हम एमए किए हैं, अगर बीएड कर लेते हैं तो हमको फ्यूचर में बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि हम दिव्यांग हैं 50% हैंड से। तो हमने बीएड में दाखिला कराया
अच्छा, 2018 में शादी हुआ था।
जी, उसी साल बीएड में एडमिशन कराए हम।
हाँ हाँ,
उसके बाद ये मैं 6 महीना घर पे रहा उनके साथ, दोनों लोग रहे हंसी खुशी से। फिर हम नोएडा चले गए जॉब करने। फिर कुछ दिनों के बाद इनके भैया कहना ये भी जाएगी आपके पास, और ये भी लगी फ़ोन करने कि नहीं मैं भी आऊँगी आपके पास और जॉब करेंगे, हम भी जॉब करेंगे। तो हम मना किए कि नहीं यार अभी तो तुम पढ़ाई भी कर रही हो तो कैसे जॉब करोगी? तो कहीं नहीं हम वहाँ पे जॉब करेंगे आपके पास आऊँगी। तो इनके भैया हमारे घर आए, हमारा साढ़ू भी आया और दोनों लोग gorakhpur ले गए, वहाँ से बस के द्वारा हमारे पास भिजवा दिया गया। फिर हम दोनों लोग साथ में रहने लगे। फिर नहीं, अभी बच्चा नहीं हुआ था।
बच्चा भी? बच्चा नहीं हुआ।
उसके बाद कहने लगे कि मैं जॉब करूँगी जॉब करूँगी, पेचिश लगे लोग करने। तो हम मदरसन सुमी सिस्टम लिमिटेड में सेक्टर 1 में स्थित है, वहाँ पे जॉब लगवा दिए। हम दूसरे कंपनी में करते थे। फिर सब कुछ अच्छा चल रहा था 2020 तक, कोरोना काल तक सब कुछ अच्छा चल रहा था। उसके बाद कोरोना काल आया तो दोनों लोगों का जॉब छूट गया। फिर उसके कुछ दिनों के बाद मेरा बच्चा पैदा हो गया वहीं ESI में, नोएडा में ही। फिर हम लोग वहाँ से जब डिस्चार्ज हुए तो अपने घर आए, तो यहाँ 10 दिन नहीं, उसके बाद उनके चाचा बुलाने आ गए तो वहाँ पे अपने मायके चले गए। फिर हम कुछ दिन यहीं अपने घर पे रह के नोएडा चले गए अब जॉब करने के लिए, जॉब लगे करने। तो फिर ये 6 महीना जब सेशन पूरा हुआ उनका, 6 महीने की छुट्टी लेकर आई थी, तो 17 या 18 अक्टूबर को इनका सेशन पूरा हुआ तो हमारे पास गई तो कह रही हैं सर जी हम बच्चे को नहीं देख पाएंगे, वहाँ पे घर पे हमारे चाचा चाची पापा और जो लोग थे वो देख रहे थे, मान लीजिए हम फिजिकली जो है कंफर्टेबल नहीं है बच्चा देखने के लिए। लगे लोग दबाव बनाने कि आप अपना जॉब छोड़ दीजिए। इनके भैया देवचंद प्रज्ञा नाम है, और मेरा जी, और मेरा साढ़ू तवक्कलपुर घर है, उसका नाम है आशुतोष सिंह।
आपका साला। सब दबाव बनाने लगे कि आप जॉब छोड़ दीजिए।
जी, जॉब छोड़ दीजिए, जब वो फिजिकली ठीक नहीं है तो आप ही देख लीजिए, आप पति हैं, अगर उसके दुख को आप ले लेते हैं और उसको जॉब करने में कोई दिक्कत नहीं है तो करने दीजिए। अब हम इस बात पे कि पत्नी को कोई दिक्कत ना हो इसलिए अपना जॉब छोड़ दिया, और बच्चे को वहीं साथ में रहते थे हम लोग। वहाँ हम न्यू अशोक नगर में रहते थे, हनुमान मंदिर के पास। कोई भी जाके पता कर सकता है कि हम लोगों में कभी लड़ाई झगड़ा हुआ ही नहीं उस कॉलोनी में, क्योंकि हम बच्चा खिलाते थे, देखते थे, जॉब करती थी, कोई दिक्कत नहीं था। फिर ये कहने लगे कि सर जी हम विदेश जाएंगे। इस बात पे तो हम सख्त मना किए कि नहीं यार अभी बच्चा है, आप जो है विदेश जाना कंफर्टेबल नहीं है। फिर इनके घर वाले, अब ये बात तो हमको अब पता चल रहा है कि इनके घर वाले ही जो है पहले से हो सकता है साजिश किए हों या करवाना चाहते हों, मुझे नहीं भनक लगी, नहीं तो हम ऐसा नहीं करने देते। अब मुझे पता चला है कि नहीं ऐसा ही उन लोग साजिश ही कर रहे थे, क्योंकि वो लोग दबाव लगे देने कि नहीं जाने दीजिए जाने दीजिए, वो बच्चे के लिए ही तो काम आएगी, बच्चा फ्यूचर में पढ़ेगा लिखेगा। उसके बाद कंपनी भेज दी।
कंपनी भेज दी। उसके बाद क्या हुआ, 1 साल या 14 महीना कहिए, फरवरी तक कोई दिक्कत नहीं था, सब कुछ अच्छा चल रहा था। फिर वो कहें कि सर जी एक लड़का डिस्टर्ब कर रहा है, कई नंबरों से फ़ोन करता है। तो हम इसी बात को अपने साले को लेकर कहे कि देखिए आपकी बहन को, मेरी पत्नी को एक लड़का डिस्टर्ब कर रहा है कि, तो वो मुझ पे भड़क गया कि तुम ऐसे हो ऐसे हो, घर पे हो, यही सब तुम देखते हो। और इसी बात को लेके विवाद शुरू हो गया। तो मेरी पत्नी और मेरा साला दोनों लोग मेरा नंबर ब्लॉक कर दिए। जी, पत्नी भी कर दी।
हाँ, पत्नी भी कर दी, दुबई में थी उस समय।
जी। उसके बाद बात बंद कर दी। फिर मैं परेशान हो गया कि भाई क्या हुआ, हो सकता है वो ज़्यादा डिस्टर्ब ना करे, इस वजह से हम कंपनी चले गए कि उसको भेज दीजिए यहाँ पे। एक तो बच्चा भी मान लीजिए, जैसे बच्चा माता को पहले देखता था वीडियो कॉलिंग कई बार, और जब नहीं देखेगा तो वो मम्मी मम्मी कहेगा ना, तो डिस्टर्ब करेगा।
उस माँ के अंदर मोह दया नहीं आया उस समय,
अगर माया मोह माया रहता तो उसको कभी फ़ोन बंद ही नहीं किए, लेकिन वो बंद कर दी।
बंदी नहीं कर।
अभी 5 महीना हो गया, वो बच्चे से भी बात नहीं करती है। तो आप ये समझ सकते हैं कि माता भी कुमाता हो सकती है। आप ये भी समझ सकते हैं कि आदमी एक
और यहाँ पर साबित हो रहा है माता कुमाता हो रही है।
हो रही है।
यहाँ पर बच्चे को छोड़कर वैसे बोला जाता है दुनिया में सबसे बड़ी योद्धा माँ होती है, लेकिन यहाँ पर गलत साबित हो रहा है।
देखिए जैसे माँ होती है, लेकिन ये गलत है ना। अब देखिए कहा जाता है कि एक मर्द जो है अपने बच्चों को नहीं पाल सकता है, लेकिन मैं जब से ये बच्चा पैदा हुआ है उसकी 1 महीने पहले से जॉब छोड़ा हुआ हूँ।
माँ बाप सब आप ही करो।
माँ बाप मैं ही हूँ, उसका हर एक फिजिकली हर एक चीज़ मैं करता हूँ, खाना बनाने से लेकर नहवाना, टट्टी पैखाना सब कुछ मैं करता हूँ, नहलाने से लेकर।
अब यहाँ पर देख सकते हैं कैसी ये माँ है। माँ एक कुमाता होती है, यहाँ पर साबित हो रहा है। छोटा सा बच्चा है जो उसके मन में ये भी लालसा नहीं है कि जिस बच्चे को वो अपने कोख में 9 महीना रखी उस बच्चे से यहाँ पर मिलूं। यहाँ पर मिलने नहीं आई विदेश से, और विदेश में जब रही पति से झगड़ा होने के बाद वहाँ से वीडियो कॉल भी नहीं करती थी कि बच्चे को देख सकूं। इस समय माँ माँ बोलता है कि नहीं।
और मेरा साला कह रहा है कि वो इतना कम की है, 9 महीना तुम अपने पेट में रखे हो, बताइए अगर पेट में मैं रखता तो वो पेट में भी नहीं रखती। मेरा साला कह रहा है कि वो कम की है, 9 महीना पेट में रखी है, कि तुम क्या कर रहे हो, बताइए इतना करने के बाद।
घर बिगड़ने का मेन कारण है उसके भाई, उसके परिवार बीच में घुसे।
जी, जैसे देखिए सर, जैसे वो पहले से हम कुछ पैसा दिए हैं, तो वो मैं उसके घर बना है उसमें दिए हैं, मेरे साले की शादी हुई है उसमें दिए हैं, वो पढ़ता है पीएचडी करता है, तो एटीएम मेरे पत्नी का 4 साल से चला रहा है। जी, तो अब ये लोग सोच रहे हैं कि मतलब पैसा भी न देने पड़े, तलाक हो जाए, जबरदस्ती करा रहे हैं सब तलाक है।
धिक्कार है वैसे भाइयों पर जो अपने बहन का ही घर यहाँ पर खराब करने में लगे हैं, अपने जीजा का ही घर खराब करने में लगे हैं।
और दूसरी बात
उस समय नहीं सोचे जब बहन को कोई पूछ नहीं रहा था, जिस समय चोरी छिपे यहाँ पर शादी कर लिया। और ऐसी जीजा को शाबाशी देना चाहिए जो शादी के बाद पता चला कि मेरी पत्नी की हाथ ऐसे टेढ़ा है, पत्नी हरदम ऐसे किए रहती है।
जी। जी, अब फोटो में भी है यहाँ पे।
फोटो में भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर फुल फोटो है, यहाँ पर दिव्यांग का सर्टिफिकेट भी ब्लॉक से बना हुआ है। और इस फोटो में भी देख सकते हैं हाथ पूरा ऐसे ही हरदम मुड़ा रहता है, ब्लॉक से दिव्यांग का सर्टिफिकेट भी बना हुआ है। लेकिन ये 2016 में बना हुआ है, जब शादी नहीं हुआ था।
जी, शादी हुई।
2018 में शादी हुआ और जब ये जाते थे वहां पर देखौकी हुआ शायद, तो वहां पर गए तो शायद पत्नी ऐसे की थी, ऐसे की होते, पता नहीं चला, उस पर ध्यान नहीं दिए, किसी से पूछताछ नहीं किए, और जो अगुआ था वो भी सच्चाई नहीं बताया।
जी, पता नहीं चला। जी सर। और सबसे बड़ी जी सर, सबसे बड़ी बात
जब घर में आई दुल्हन बनकर तो उस समय इनको पता चला, तो इनकी माँ बोली, क्या बोली थी आप ही बता दीजिए।
सर, वो मेरी मम्मी कहें कि छोड़िए जाने दीजिए, मान लीजिए इससे बोझा थोड़े ढुलवाना है या कोई काम थोड़े कराना है फिजिकली की वही दिक्कत है, मान सम्मान की भी बात थी, तो हमने कभी प्रताड़ित नहीं किया। जैसे अगर ये लोग ये कह रहे हैं कि प्रताड़ित करता था, तो ये बताइए मैं अपनी को अगर प्रताड़ित करता तो मैं उसको बीएड कराता? मैं अपने पास 4 साल रखा हूँ, उसमें कोई कंप्लेन नहीं थी मेरी पत्नी के मुँह से। तो ये बताइए अगर कोई भी मैं मारता या पीटता, मैं दारू भी नहीं पीता हूँ, आप मुझे पूरे गांव में पूछ लो, मैं मांस मछली भी नहीं खाता हूँ, शाकाहारी हूँ।
सीधा साधा है, इसीलिए सीधे साधे आदमी को दुनिया चलने नहीं देती है।
देती है।
अरे सीधे साधे हैं तो दुनिया तो छोड़िए, इनकी पत्नी ही इनका साथ छोड़ रही है। यहाँ पर शादी करके लाई, जब जाने कि मेरी पत्नी दिव्यांग है, फिर भी इसे रख लिए, स्वीकार कर लिए, पढ़ाई लिखाई सब करवाए, आगे बढ़ाए, जो उसके अंदर चाहत थी वो करवाए।
यहाँ पे देखिए सर, यहाँ पे मुकदमे में भी जी वो
उस समय तो दिल टूट गया होगा उस पत्नी से, जो पत्नी इस छोटे से बच्चे के लिए यहाँ पर नहीं आई।
आप ये सोचिए जी, अपने जीजा के घर रही, हम मिलने की कोशिश किए तो उसका जीजा कह रहा है कि वो तुम्हें तलाक देगी, उसको बात ही नहीं करने दिए मुझसे, न हमारे बच्चे से मिलने की कोशिश की वो।
विदेश से रिटर्न आई थी, अपने बहन के घर में रही, लेकिन इस उसका जीजा आपका सार।
जी, और वो एक बार रिकॉर्डिंग वॉइस मैसेज भेजी थी मेरे पे कि मैं आपसे बहुत बात करना चाहती हूँ, बहुत बात करना चाहती हूँ, तो वहीं उसका भाई था, मोबाइल छीन लिया। फिर मैंने बहुत कोशिश की बात करने के लिए, बात ही नहीं हो पाई।
अब चलिए यहाँ पर देख सकते हैं, अगर ये भी कड़क टाइप के होते, कड़क दिमाग के होते, तो शायद पत्नी यहाँ से घर से कमाने नहीं गई होती, बच्चे को देखती और ये बाहर होते।
जी सर।
और कोई अगर कड़क होते, आप दिमाग के टाइट रहते, तो कोई आपके पास फोन करके, उसका भाई हो या आपका उसका जीजा हो, फोन करके डांट फटकार नहीं लगाता, ऐसी धमकियां नहीं देता कि अब वो तलाक देती।
जी। जी सर। और जी।
उस पर हक जताने वाले वो कौन होते हैं?
जी सर। होते हैं।
शादी इनसे हुआ है, 5 साल ये झेले हैं, उसकी लाइफ ये बनाए हैं, फिर भी ये इस समय झेल रहे हैं।
मैं सर बस जी सर, मैं ये पूछना चाहता हूँ अपने साढ़ू और अपने साले से कि तुम लोग मतलब किस संविधान से बोल रहे हो कि मेरा साला कह रहा था वो तुम्हारे पास नहीं रहेगी, मैं होशो हवास में स्टाम्प पेपर पे लिख के दे रहा हूँ, वो तुम्हें तलाक देगी। बताइए उसको कौन ये अधिकार दे रखा है?
अच्छा, बच्चे को आप ही खुद खाना वाना बनाकर खिलाते हैं?
सर सारी चीज नहीं सर, नहीं, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि बताइए, लोग कहते थे कि एक पिता अपने बच्चे को नहीं पाल सकता है, पाल सकता है सर।
कोई नहीं है घर में? कोई नहीं।
इस संसार में कुछ ऐसा नहीं है कि मनुष्य नहीं कर पाए।
पिता से बड़ा कोई नहीं होता है।
जी।
लोग माँ को योद्धा बोलता है, लेकिन पिता से बड़ा कोई नहीं होता है।
जी।
माँ का भी खर्चा वही पिता चलाता है, बच्चे का भी जब माँ का खर्चा चलता है तो माँ उसी पिता के सहारे बच्चे का भी खर्चा चलाती है, घर का भी खर्चा चलाती है, या अपने सर पर लेकर पूरा घर ढोती है।
जी। जी सर।
जब बाप का एक पति का साया पत्नी पर सही तरीके से रहता है। यहाँ पर देख सकते हैं बच्चे को कब से पाल रहे हैं?
सर 18 अप्रैल 2020 से।
फरवरी में शादी हुआ था, अप्रैल
जी, अप्रैल फरवरी में शादी हुई 2018 में, और 2020 में मेरा लड़का हुआ।
20 में हुआ था जब बीएड उनका निकला था आपका पत्नी का।
जी, 2 साल बाद। जी जी।
और उस कितने महीने बाद पैदा होने के बाद चली गई?
वो 17 या 18 महीने बाद।
17-18 महीने बाद अपने बच्चे को छोड़ दिया।
जी सर।
यहाँ पर देख सकते हैं दिव्यांग देखकर यहाँ पर पत्नी दिव्यांग देखकर तो शादी नहीं की है, झूठ बोलकर शादी की है, दिव्यांग थी पत्नी। और उसके बाद एक घर में रखे, उसका मदद किया। और यहाँ पर वो पत्नी जब बच्चा यहाँ पर पैदा हुआ तो जब 17 महीने का ही था तो उस समय उसके मन में लालसा जग गया कि मैं भी पैसा कमाऊं, और सबसे बड़ा दुनिया में धन होता है माँ के लिए बेटा। लेकिन यहाँ पर एक कुमाता टाइप की माँ अपने बेटे पर ध्यान नहीं दी। लेकिन यहाँ पर एक पिता है, ऐसे पिता कम ही दुनिया में मिलते हैं जो अपनी पत्नी के लिए सब कुछ गंवा देते हैं, बच्चे को भी खाना बनाकर खिलाते हैं, तैयार करते हैं। और इस समय यही एक सहारा है, लेकिन इस समय टूट चुके हैं, लेकिन क्योंकि अपने पत्नी के लिए ये अपना जॉब छोड़े हुए थे।
जी
और इस समय इनके पास कुछ साधन पैसा आने का।
सर। अब इनका बताइए, मैं वो कह भी रही है, धमका रहे हैं सब। जैसे मेरी पत्नी भी कहीं फ़ोन करके ना मैं शादी करूंगी ना करने दूंगी, ये कौन सी बात होती है? यानी मैं ऐसे परेशान हूँ, खेत बेच के खाऊं सर? बताइए मैं कैसे खाऊंगा? कमाऊंगा तभी तो खाऊंगा। अगर तुमको तलाक देना था तो तुम आई होती, मिली होती, बताई होती अपनी बातों को।
अच्छा, दर्द तो बहुत होता होगा जिस पत्नी के लिए इतना किए, जिससे प्यार किए, अब प्यार नहीं रहता तो शायद बच्चा पैदा नहीं होता,
सर प्यार ही था। अब मैं जैसे ये सोचा कि चलो जो है औरतों को भी हम थोड़ा सा आगे बढ़ाने का करते हैं, ये नहीं कि किसी औरत को हम दाब के रखें। जैसे बथुआ गाय नहीं है ना सर, कोई भी मनुष्य है वो फ्री जिए। वो कहती थी कि हमको लोग जाने नहीं है, माने नहीं है घर पे, तो हमने कहा चलो हम ही जानते हैं मानते हैं, और उसका सिला ये है।
ऐसा बोले थे, रुला दिया।
जी सर, रुला दिया। देखिए बच्चा खुद रो रहा है, वो बच्चा क्या जानेगा अपने माँ के बारे में, क्या वो सोचेगा, वो कभी अच्छा बच्चा बनेगा? वो बताइए फ्यूचर में उसको उसकी माँ नहीं है, लोग क्या कहेंगे, तुम्हारी माँ तुमको जन्म दे के रोड पे छोड़ के भाग गई। वो किसी भी स्त्री का, किसी भी माँ का वो सम्मान करेगा सही से? आप ही सोचिए सर।
उसके नज़र में एक माँ जो शब्द है बहुत नीचे गिर गया।
नीचे गिर गया।
आज के बाद सही में ये बच्चा अगर बड़ा होगा तो एक माँ का इज्जत नहीं करेगा। किसी कोई अगर माँ इसके सामने बोलेगा तो शायद उसे पसंद ना आए, क्योंकि यहाँ पर एक ज्योति मौर्य है और यहाँ पर एक है ये है, इनकी पत्नी है जो माँ का दर्जा सही से नहीं निभाई पाई।
नहीं
अगर सही से निभाई होती तो शायद इन लोग का भी नाम होता। और ज्योति मौर्य के जैसा एक ही है तो लग रहा है कि आने वाला समय में लोग अपने बीबियों को अब नहीं पढ़ाएंगे।
आप अफसोस हो रहा है कि मैं पत्नी को पढ़ाकर सबसे बड़ा दुनिया में गलती किया हूँ।
देखिए सर, सभी पत्नियां ऐसी नहीं हैं, सभी लड़कियां ऐसी नहीं है कि धोखेबाज हों, वो तो परिवार का संस्कार है। देखिए हमारा ये संस्कार है, हमने उसको कभी झगड़ा नहीं किया, कभी मारा पीटा नहीं, ना हम दारू पीते हैं, या जहाँ पे हम जिस कॉलोनी में रहते हैं वहाँ भी आप जाके पूछ सकते हैं हम कैसे थे। तो ये तो मेरा संस्कार है। अब वो तो रोड पे बच्चे को छोड़ के भग गई, तो मेरा ये संस्कार बनता है कि हम अपने पुत्र को जी यो जान से जाने, पालन करें, पोषण करें, अच्छा बनाएं, नेक इंसान बनाएं। हम यही कोशिश कर रहे हैं सर।
आपको पुत्र से जलन होती है कि जिसकी माँ इसे छोड़कर चली गई, मुझे छोड़कर चली गई, मैं पुत्र को क्यों मानूं?
नहीं सर, वही तो मेरा सब कुछ है।
आप ही माँ बाप सब कुछ है उसे,
जी सर, उसको तो इतना हम प्यार देते हैं कि वो पूछेगा ही नहीं फ्यूचर में, नहीं करेगा, लेकिन अभी करता है।
माँ को याद ही नहीं करेगा। वैसे कुमाता माँ को याद करने का जरूरत।
ऐसे हम बताएंगे भी नहीं फ्यूचर में कि तुम्हारी माँ है, जीवित है, ये नहीं बताऊंगा। क्योंकि जब वो बच्चा ये जानेगा कि मेरी माँ अभी जिंदा है, कहाँ है, तो उसको बहुत सारी चीज़ें बतानी पड़ेंगी, उसको उसको हर्ट होगा और वो गलत रास्ते पे चला जाएगा।
चलिए, इनके साथ जो हुआ है वैसा किसी के साथ ना हो, और जैसा हुआ है वैसा होने के बाद अब कोई पत्नी को पढ़ाना नहीं चाहेगा। चलिए, इसी के साथ मैं Manindar Singh, Dabang24 से धन्यवाद।